यूरोप के देशों में सशक्त संसदीय परंपरा किस देश में थी? यूरोप के देशों में सशक्त संसदीय परंपरा किस देश में थी? तो एक सौ एक है। एक सौ एक का उत्तर क्या है? बी, इंग्लैंड। किस देश में थी? वो इंग्लैंड में थी। आइए देखते हैं, गन पाउडर प्लास्ट का संबंध किस देश की राजनीति से है? गन पाउडर एक सौ दो का सी, इंग्लैंड से। इंग्लैंड में संसद की नींव के लिए जारी मैग्ना कार्टा किस वर्ष प्रस्तावित किया गया था? एक सौ तीन। मैग्ना कार्टा, मैग्ना कार्टा बहुत महत्वपूर्ण है। ये क्या है? बारह सौ पंद्रह में। ब्रिटेन में सीप मनी के खिलाफ विद्रोह का नेतृत्व करने वाला था कौन? बी, हैम्पडन। कौन था? हैम्पडन। आइए आगे बढ़ते हैं। एक सौ पांचवा नंबर प्रश्न, इंग्लैंड में राजनीतिक दलों का अभ्युदय किस शासक के शासनकाल में हुआ? चार्ल्स प्रथम, चार्ल्स द्वितीय, जेम्स प्रथम और विलियम। किसके उसमें हुआ? तो चार्ल्स द्वितीय के शासनकाल में राजनीतिक दलों का अभ्युदय हुआ। अब बताएं आगे है, bill of rights British parliament द्वारा किस वर्ष पारित किया गया था? बिल ऑफ राइट्स एक सौ छह नंबर है, क्या है? सोलह सौ नवासी, सोलह सौ उनासी, सोलह सौ अड़तालीस, सोलह सौ पाँच। तो बिल ऑफ राइट जो है वो सोलह सौ नवासी में पारित किया गया था। अब देखते हैं एक सौ सात, ब्रिटेन में रक्तहीन या शानदार क्रांति। देखिए रक्तहीन और शानदार क्रांति ये बहुत महत्वपूर्ण है। ये सारी चीजें, सारे प्रश्न मोस्ट वी वी आई हैं। कब हुई थी? तो एक सौ सात है, तो बी सोलह सौ अठासी में, सोलह सौ अठासी में हुई थी। एक सौ आठ क्या प्रश्न है? फ्रांस के किस शासक ने घोषणा की मैं ही राज्य हूं? लुई चतुर्दश, लुई पंद्रहवें, लुई सोलहवें, इनमें से कोई नहीं। तो एक सौ आठ है, एक सौ आठ का क्या है? ए, लुई चतुर्दश। आइए आगे देखते हैं। फ्रांस का कौन सा वर्ग विशेषाधिकार प्राप्त नहीं था? पादरी वर्ग, सामंत वर्ग, पादरी सामंत या सामान्य लोग। तो किसको विशेषाधिकार प्राप्त नहीं था? एक सौ नौ। एक सौ नौ में क्या है? डी, इनमें से जो है वो सामान्य लोगों को विशेषाधिकार प्राप्त नहीं था। अगला प्रश्न है एक सौ दस, फ्रांस के थर्ड स्टेट में कौन शामिल नहीं था? पादरी, किसान, मजदूर और वकील। एक सौ दस कौन शामिल नहीं था? पादरी, थर्ड स्टेट में। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सौ ग्यारह, सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक की रचना किसने की? सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? वाल्ट मेयर ने की थी। किसने की थी? वाल्ट टेयर ने की थी। चलिए, इतिहास में किसे पहला राजनीतिक शास्त्री माना जाता है? इतिहास में किसे पहला राजनीतिक शास्त्री माना जाता है? एक सौ बारह, एक सौ बारह का बी, मोंटेस्क्यू को। चलिए एक सौ तेरह, समानता, स्वतंत्रता और भ्रातृत्व का विचार किसने दिया? किसने दिया? रूसो ने दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं? अब देखिए इसमें से सुमेलित नहीं है तो कई सारे प्रश्न इसमें से निकल के आएंगे, देखते हैं इसको। एक सौ चौदह, फ्लाइंग शटल जान के, spinning jenny Hargreaves, James Watt वाष्प इंजन, ड्रिल आर्थर यंग। अब देखिए तो इसमें से कौन सुमेलित नहीं है यह चुनना है हमको। तो इसमें जो डी ऑप्शन है ड्रिल आर्थर, ये सुमेलित नहीं है, तो आपको ध्यान रखना होगा। फ्लाइंग शटल के जब होगा वो John Kay, spinning jenny Hargreaves, James Watt वाष्प इंजन, ये इससे रिलेटेड है और यह जो इससे रिलेटेड नहीं है, इसलिए यह, यह उत्तर हुआ था। चलिए एक सौ चौदह का हमने उत्तर देख लिया, क्या? डी। एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह में क्या है? वैज्ञानिक समाजवाद की विचारधारा को किसने स्थापित किया? वैज्ञानिक समाजवाद, वैज्ञानिक समाजवाद को किसने स्थापित किया? कार्ल मार्क्स ने। जर्मनी के एकीकरण का श्रेय किसे दिया जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। एक सौ सोलह, बिस्मार्क को, हिटलर को, फर्डिनेंड को या फ्रेडरिक महान को? तो इसमें उत्तर क्या होगा आपको? एक सौ सोलह, एक सौ सोलह का उत्तर हो जाएगा ए, बिस्मार्क को। जर्मनी के एकीकरण का नेतृत्व किस राज्य ने किया? ये सारे के सारे प्रश्न जो है ये इंटरनेशनल इतिहास के हैं, तो इसको जानना हमें जरूरी है। जर्मनी के एकीकरण का नेतृत्व किस राज्य ने किया? प्रशा, ऑस्ट्रिया, राइनलैंड या हंगरी? तो एक सौ सत्रह में उत्तर हमारा क्या होगा? ए, प्रशा। चलिए आइए आगे देखते हैं।
काउंट काबूर का संबंध किस देश के एकीकरण से है? जर्मनी से है, चेकोस्लोवाकिया से है, इटली से है या ऑस्ट्रेलिया से है? ऑस्ट्रिया से है, ना कि ऑस्ट्रेलिया से। एक सौ अठारह, तो एक सौ अठारह का उत्तर क्या है? बी, इटली। क्या है? इटली। अब है यंग इटली संगठन की स्थापना किसने की? यंग इटली संगठन की स्थापना किसने की? मेटरनिख ने, मोत्सिनी ने, गैरीबाल्डी ने, काउंट काबूर ने। अब एक सौ उन्नीस है, एक सौ उन्नीस का उत्तर क्या होगा? बी, मैत्सिनी ने। एक सौ बीस, पीटमोंट के शासक पीटर इमैनुअल को किस वर्ष किंग ऑफ इटली घोषित किया गया? किंग ऑफ इटली किसको? विक्टर इमैनुअल को। कब हो गया था? अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ अठहत्तर, अठारह सौ अस्सी और अठारह सौ अंठानवे। एक सौ बीस, एक सौ बीस का ए, अठारह सौ इकसठ में इनको किंग ऑफ इटली किया गया था। चाहिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं प्रथम विश्व युद्ध का काल क्या है। प्रथम विश्व युद्ध का काल क्या है बताना है। चौदह से अठारह है, सोलह से बीस है, पंद्रह से उन्नीस है या बीस से चौबीस है। बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है। एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस का ए, चौदह से अठारह है। चलिए, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद पेरिस की संधि, बहुत ही महत्वपूर्ण संधि है ये, पेरिस की संधि किस वर्ष हुई थी? एक सौ बाईस। किस वर्ष हुई थी? अठारह में, उन्नीस में, बीस में, इक्कीस में। तो उन्नीस में यह संधि हुई थी। ठीक है, एक सौ बाईस का। आगे बढ़ते हैं। रूस की जारशाही ने ड्यूमा का गठन कब किया? रूस की जारशाही ने, एक सौ तेईस नंबर प्रश्न है। पांच में, ग्यारह में, सत्रह में, बीस में। तो उत्तर क्या होगा? उन्नीस सौ पांच में। चलिए आगे बढ़ते हैं। वार एंड पीस की रचना किसने की? बहुत महत्वपूर्ण है ये। लेनिन, गॉर्की, टॉल्स्टॉय या रस्किन। किसने की थी? टॉल्स्टॉय ने की थी। एक सौ चौबीस का सी। एक सौ पच्चीस, लेनिन ने किस वर्ष नई आर्थिक नीति की घोषणा की? बीस में, इक्कीस में, चौबीस में, तेईस में। लेनिन ने किस वर्ष घोषणा की थी? तो एक सौ पच्चीस का बी, उन्नीस सौ इक्कीस में। रूस में पंचवर्षीय योजना का प्रारंभ किसने किया? लेनिन ने किया, स्टालिन ने किया, ब्रेजनिकोव ने किया या एल्सिन ने किया? किसने किया था? एक सौ छब्बीस। एक सौ छब्बीस का उत्तर क्या है? स्टालिन ने किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं किस वर्ष रूस को सोवियत समाजवादी गणतंत्र घोषित किया? किस वर्ष? सत्ताईस में, इकतीस में, छत्तीस में या पैंतालीस में? तो किस वर्ष किया गया था? उन्नीस सौ छत्तीस में किया गया था। चलिए, हिटलर ने नात्सी दल की स्थापना कब की? बीस में, बाईस में, चौबीस में या उन्नीस सौ सत्ताईस में? एक सौ अट्ठाईस नंबर। तो उन्नीस सौ बाईस में उसने इसकी स्थापना की थी। द्वितीय विश्व युद्ध का आरंभ कब हुआ था? एक सौ उनतीस नंबर प्रश्न। एक सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस, एक सितंबर उन्नीस सौ इकतालीस, एक सितंबर पैंतालीस, एक सितंबर सत्रह मई उन्नीस सौ पैंतालीस। यहाँ ध्यान देना है, तो पहला ऑप्शन ही सही है, एक सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस है। चलिए आगे देखते हैं। हिरोशिमा हिरोशिमा तथा नागासाकी पर अणुबम कब गिराया गया? सिक्स अगस्त नाइनटीन फोर्टी फाइव, सत्रह मई उन्नीस सौ पैंतालीस, एक दिसंबर उन्नीस सौ इकतालीस या सोलह अगस्त उन्नीस सौ बयालीस। एक सौ तीस, एक सौ तीस का ए, सिक्स अगस्त नाइनटीन फोर्टी फाइव। चलिए आगे देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के लिए प्रस्ताव कहाँ आयोजित सम्मेलन में लाया गया? सैन फ्रांसिस्को, लंदन, बेलग्रेड या कोपेनहेगन? कौन से में लाया गया? तो सैन फ्रांसिस्को में आयोजित सम्मेलन में इसके निमित्त आपको प्रस्ताव लाया गया। अब देखिए एक सौ बत्तीस, सन यात सेन के नेतृत्व में चीन में पहली गणतंत्रीय क्रांति कब संपन्न हुई? यह यह ध्यान देना होगा। सन यात सेन नाम से लगेगा कि भारतीय है ये, लेकिन है नहीं। एक सौ बत्तीस, पाँच, ग्यारह, पच्चीस या उनचास। तो सन यात सेन के नेतृत्व में उन्नीस सौ ग्यारह में पहली गणतंत्रीय क्रांति चीन में संपन्न हुई। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। एक सौ तैंतीस, चीन में अफीम युद्ध, ये अफीम युद्ध है, बहुत महत्वपूर्ण, पूछा जाता है बहुत बार, किस पश्चिमी राष्ट्र के साथ लड़ा गया? जर्मनी, फ्रांस, इंग्लैंड, अमेरिका। तो एक सौ तैंतीस का उत्तर क्या होगा? सी, इंग्लैंड के साथ लड़ा गया। एक सौ चौंतीस, चीन में मांचू राजवंश की समाप्ति किस वर्ष हुई? किस वर्ष हुई? बी, उन्नीस सौ ग्यारह में। एक सौ पैंतीस, मेइजी पुनर्स्थापना का संबंध किस देश से है? तो किस देश से है? सी, जापान से। छत्तीस, विश्व व्यापार संगठन W T O W T O की स्थापना कब हुई? बी, उन्नीस सौ पंचानवे में। एक सौ छत्तीस बी। एक सौ सैंतीस, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? वियना, जेनेवा, बेलग्रेड और लंदन। एक सौ सैंतीस का बी, जेनेवा। चलिए एक सौ अड़तीस नंबर प्रश्न, गैट गैट की उरुग्वे दौर की वार्ता कब प्रारंभ हुई? ये गैट का जो ये उरुग्वे का दौर का वार्ता है, ये फेमस इतिहास में दर्ज है ये, तो ये कब हुई? उन्नीस सौ चौरासी में। एक सौ अड़तीस का बी। चलिए एक उनचालीस, चीन के साम्यवादी शासन को भारत ने किस वर्ष मान्यता प्रदान की? भारत ने कब प्रदान की? ए, उन्नीस सौ उनचास में। साम्यवादी चीन का प्रथम राष्ट्रपति किसे बनाया गया? किसे बनाया गया? एक सौ चालीस ए, माओत्से तुंग, इसको ध्यान रखिए ना है। चलिए एक सौ इकतालीस, एक सौ इकतालीस क्या है? पृथ्वी किस गैलेक्सी का हिस्सा है? ज्योग्राफी का प्रश्न यहां से आने लगा। स्कल्प्टर, ड्रेको, उर्सा माइनर या मिल्की वे? एक सौ इकतालीस तो किसका है? मिल्की वे। पृथ्वी इसी गैलेक्सी का हिस्सा है। चलिए अगला प्रश्न बयालीस देखते हैं। सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन है? पृथ्वी है, मंगल है, शुक्र है या शनि है? तो सबसे चमकीला ग्रह कौन है? शुक्र है। आगे बढ़ते हैं। एक सौ चौवालीस, पृथ्वी का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? प्रॉक्सिमा सेंटोरी, सीरियस, वोल्फ या सूर्य? तो तारा कौन सा है? सूर्य। एक सौ चौवालीस का। एक सौ पैंतालीस, पृथ्वी की किस गति के कारण ऋतु परिवर्तन होते हैं? एक सौ पैंतालीस बी, परिभ्रमण गति के कारण। किसके कारण? परिभ्रमण के गति के कारण। चलिए एक सौ छियालीस, दिन और रात की अवधि कहाँ समान होती है? कर्क रेखा पर, मकर रेखा पर, विषुवत रेखा पर या ध्रुवों पर? तो यहाँ ध्यान दीजिएगा एक सौ छियालीस का सी, विषुवत रेखा पर। मान लीजिए पृथ्वी है तो ये जो है विषुवत रेखा यही जीरो डिग्री होती है। यहाँ आपको साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा, ये मकर रेखा, उत्तरी उत्तरी अक्षांश, ये दक्षिणी अक्षांश होता है। ये साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण और ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी, यही है, ऐसा होता है। चलिए, विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत एक सौ सैंतालीस। सबसे ऊंचा ज्वालामुखी किलिमंजारो। कौन है? किलिमंजारो, एक सौ सैंतालीस का बी। एक सौ अड़तालीस, सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी कहाँ पाए जाते हैं? हिंद महासागर के तटीय भाग में, प्रशांत महासागर के तटीय भाग में, हवाई द्वीप में या चिली में? तो एक सौ अड़तालीस का बी, प्रशांत महासागर के तटीय भाग में। अब देखिए, भूकंप की तीव्रता किस यंत्र द्वारा मापी जाती है? बड़ा फेमस प्रश्न है, बहुत लोग लगभग इसको जानते होंगे। तो उत्तर क्या होगा? Richter scale. एक सौ पचास, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप का कोई ज्वालामुखी नहीं है? इस किस महाद्वीप पर कोई ज्वालामुखी नहीं है? तो कौन से महाद्वीप पे कोई ज्वालामुखी नहीं है? अंटार्कटिका पर, पर कोई ज्वालामुखी नहीं है। इसी के साथ पचास प्रश्न आज किए गए। अगले सेट में पचास प्रश्न और लेके आएंगे और इसी तरह करते करते तीन सौ प्रश्न हम इसको ख़त्म करेंगे। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ध्यान रखिए और परीक्षा की तैयारी एकाग्रता के साथ कीजिए। छोटी छोटा छोटा मैंने इसलिए कर दिया है कि थोड़ा सा बोझिल नहीं हो, इसलिए मैंने छोटा किया है। पिछले सेट में जो उनतीस नंबर प्रश्न था उसका ऑप्शन बाय मिस्टेक डी लगा था, लेकिन वो बी ऑप्शन होगा इल्तुतमिश, उसको आप करेक्ट कर लेंगे। मैंने उसमें कमेंट में भी मेंशन कर दिया था। तब तक के लिए गुड बाय।